हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों मार्केट आप देख सकते हो आज इस प्रकार से गिर रहा था, ऐसा लग रहा था कि मार्केट कल भी गिरेगा। क्यों? क्योंकि आप चार्ट पैटर्न देखिए किस प्रकार से है, ठीक है, मतलब वो पूरी तरीके से बीच में कहीं पर भी उसने रिकवरी करने की कोशिश नहीं करी, ठीक है। मार्केट था दोस्तों पंद्रह हज़ार छः सौ बानवे रुपये का प्रीवियस क्लोज, बड़ा सा गैप ऑफ ओपनिंग लिया। एक्सपेक्टेशन था कि दोस्तों जितना गैप से वो ओपनिंग ओपन हुआ है उतना गैप को वो फिल करके मतलब गिरावट दिखाएगा, मतलब यहाँ पर ओपन हुआ है उसका गैप यहाँ था, मतलब गिरावट को ऐसा फिल करेगा वापस ऊपर आएगा। लेकिन दोस्तों वो कंटिन्यूसली इतनी खतरनाक तरीके से गिरते गया कि दिन का उसने लो लगाया पंद्रह हज़ार तीन सौ पचपन रुपये का, सॉरी पैंतीस रुपये का। मतलब दोस्तों बहुत बड़ी एक गिरावट हमें देखने को मिली है। लास्ट पाँच दिन में लगभग साढ़े पाँच परसेंट मार्केट गिर चुका है और जो पोर्टफोलियो दोस्तों अच्छा खासा रन कर रहा था, अच्छा खासा ग्रोथ कर रहा था, उसकी पूरी तरीके से धज्जियाँ उड़ गई है, ठीक है। तो कितने रीज़न है दोस्तों ऐसे मार्केट को गिराने के और कौन से मेन रीज़न है जो आगे भी कंटिन्यू रह सकते हैं मार्केट के ऊपर प्रेशर बना के, ये हम सब इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके सभी पॉइंट को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉवेल साहब, पॉवेल साहब ने दोस्तों कल इवनिंग में, मतलब रात में, सॉरी ठीक है, रात में यूएस में क्या किया उन्होंने, रेट को हाइक किया, 75 बेसिस पॉइंट पर रेट को हाइक किया। जो एक्सपेक्टेशन था कि 25 से 50 या 75 तक तो दोस्तों रेट हाइक होगा अग्रेसिव तरीके के, क्योंकि दोस्तों जिस प्रकार से मई मंथ में जो इन्फ्लेशन का डाटा निकल के आया 40 साल की ऊंचाई पे, ठीक है, तो अग्रेसिव तरीके से होगा। मार्केट को भी पता था दोस्तों अग्रेसिव होगा, लेकिन मार्केट ने जो सोचा था उसी प्रकार से रेट हाइक हुआ, जिसके लिए यूएस मार्केट भी रात में काफ़ी अच्छे खुश रहे थे 4 बजे रात तक, ठीक है, क्योंकि उनका बंद होने का समय 4 बजे है, जब तक वो अच्छे खुशी खुशी बंद हुए। हमारे मार्केट भी खुशी खुशी ओपन हुए, लेकिन दोस्तों वो टिक नहीं पाए। क्यों? क्योंकि दोस्तों कुछ कमेंट्री मार्केट में ऐसे आते देखने को मिली दोस्तों, ठीक है, इसी कड़ी से वो कड़ी जुड़ी हुई है, जिसके कारण दोस्तों जो प्रेशर है वो कंटिन्यूसली बढ़ते रहा, ठीक है। चलिए और आगे पॉइंट देखता हूँ। ये भी दोस्तों गिरावट का मेन रीज़न हमें देखने को मिल रहा है। अब देखिए मेजर ग्लोबल इंडाइसेस, ठीक है, रेट हाइक हुआ, गैप अप ओपनिंग हुआ, बहुत अच्छा। उसके बाद हमारे मार्केट क्लोज हुआ है। ये देखिए लेट इवनिंग में जब यूएस मार्केट में कितनी अच्छी मूवमेंट हमें देखने को मिली, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये सब जब आज इवनिंग में ओपन होंगे तो इनमें बड़ी सी गिरावट देखने को मिलेगी। यहाँ पर देखिए ये जो मार्केट जितने भी दोस्तों क्लोज है ना, ये सब अच्छी खासी तेज़ी से क्लोज हुए हैं, लेकिन जो ओपन है ना मार्केट, जितने भी आप देख सकते हो, जितने भी मार्केट ओपन है ना, इनमें सब में भारी भरकम गिरावट देखने को मिल रही है, ठीक है। मतलब पूरे ग्लोबली मार्केट में यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तों, प्रॉफिट बुकिंग आ रहा है। तो वही टेंशन दोस्तों हमारे मार्केट में देखने को मिला और जिसके कारण हमारा जो मार्केट है वो गिरा, ठीक है, ये भी रीज़न है। चलिए आगे देखते हैं।
अब यहाँ पर आप देख सकते हो डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन, ठीक है, मतलब दोस्तों जो थोक महंगाई है, मतलब जो थोक व्यापार होता है, ठीक है, पूरे ग्लोबली मार्केट में, ठीक है, उसकी जो डब्ल्यू पी आई का जो इन्फ्लेशन नंबर निकल के आया, ठीक है, एक दिन पहले, उसमें भी काफ़ी तेज़ी देखने को मिली, ठीक है, ये भी अनएक्सपेक्टेड मूवमेंट देखने को मिला। ये भी दोस्तों मतलब एक इन्फ्लेशन का ही नंबर है, ठीक है, जो बिल्कुल भी मार्केट को सही नहीं रहने दे रहा है, ठीक है। ये जैसे जैसे आगे भी बढ़ेगा वैसे वैसे दोस्तों जो महंगाई है वो कंटिन्यूसली क्या होगी, बढ़ेगी और वो ही प्रॉब्लम डालेगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। और दोस्तों जैसे जैसे महंगाई बढ़ेगी, जैसे जैसे दोस्तों रेट हाइक होंगे, वैसे वैसे मार्केट में प्रेशर आएगा और मार्केट में प्रेशर लाने का सबसे बड़ा जिम्मा सौंपा है एफ पी आई, मतलब फॉरेन इन्वेस्टर ने, ठीक है। काफ़ी बड़े पैमाने पे क्या कर रहे हैं दोस्तों, ये सेल ऑफ कर रहे हैं, ठीक है, मार्केट को पूरी तरीके से स्लो डाउन कर दिया है। दो हफ्ते पहले अपडेट आया था चौवालीस हज़ार करोड़ की दोस्तों यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग अभी तक उन्होंने कर ली है, ठीक है। उसके साथ ही देखें एफपीआई बोल रहे हैं, मतलब और भी यहाँ पर न्यूज़ आ रही है दोस्तों कि जो इन्वेस्टर है वो 6.7 लाख करोड़ रुपए अभी तक गवा चुके हैं दोस्तों, जब से मार्केट में प्रेशर आया है एकदम ऊंचाई से, ठीक है। लास्ट आठ महीने में जब से मार्केट में गिरावट चालू हुई है, ठीक है, जब से लेके अभी तक दो लाख करोड़ रुपए यहाँ पर क्या हो चुके हैं, प्रॉफिट बुकिंग हो चुकी है। ये पाँच दिन पहले का अपडेट है। मतलब दोस्तों एफ पी आई कंटिन्यूसली क्या कर रहे हैं, पैसा निकाल रहे हैं। और वो पैसा कहाँ जा रहा है दोस्तों, वो पैसा जा रहा है दोस्तों, वो पैसा जा रहा है सीधे तौर पे इस जगह पे, ठीक है। ये यहाँ पर पैसा डल रहा है, ये कंटिन्यूसली बढ़ रहा है, ठीक है। काफ़ी बड़े पैमाने पर यहाँ पर पैसा डल रहा है, आप देख सकते हो। अभी भी आप लोगों के सामने ये बढ़ा, ठीक है। और हमारा जो इंडियन करेंसी है, ठीक है, वो इसके सामने वीक होते जा रहा है, ठीक है। वो बिल्कुल भी टिक नहीं पा रहा है, वो भी काफ़ी हिस्टोरिकल लो पे पहुंच चुका है, ठीक है, जिसके कारण दोस्तों प्रेशर और बढ़ रहा है। हमारा जो इंडियन करेंसी है वो दोस्तों अगर सही वैल्यू पे नहीं रहेगा तो हमें तो प्रेशर जनरेट करना ही पड़ेगा, ठीक है, हमारे ऊपर प्रेशर वैसे ही आएगा, ठीक है। तो ये भी परेशानी का कारण बना हुआ है। उसके साथ ही दोस्तों यूएस बॉन्ड यील्ड की अगर हम बात करें, ठीक है, यहाँ पर भी सीधा पैसा आ रहा है, जो प्रॉफिट बुकिंग आ रही है वो कंटिन्यूसली यहाँ पर आ रही है, ठीक है। जितने भी ग्लोबली मार्केट से पैसा निकल रहा है, ठीक है, वो सीधा यहाँ पर आके इन्वेस्टमेंट हो रहा है, क्योंकि दोस्तों चीज़ छोटी सी है, ठीक है, बल्क में पैसा डल रहा है काफ़ी बड़ी मात्रा में, और रिटर्न देखिए एक एक दिन में कितना कितना मिल रहा है, ठीक है। अगर इतना रिटर्न एक दिन में मिल जाएगा सामने वाले व्यक्ति को तो कितना मज़ा आएगा, क्योंकि दोस्तों इनका बढ़ने का रीज़न क्या है, रेट हाइक, इन्फ्लेशन, ठीक है, मार्केट गिर रहा है, मार्केट गिर रहा है, पैसा यहाँ पर डल रहा है, मतलब दोस्तों इनको क्या मिल रही है, इनको दोस्तों पूरी फ्रीडम मिल रही है बढ़ने की। मतलब जो रहता है ना क्रिकेटर जैसे बीच में आते हैं, लिमिटेड ओवर में आते हैं वो, और एकदम फ्रीडम से खेलते हैं, सिक्स फोर सिक्स फोर ही हमें दिखाते हैं, सिंगल डबल तो दिखाते ही नहीं। वैसे दोस्तों ये भी है, मार्केट गिर रहा है अभी, मतलब दोस्तों इनको फ्रीडम है बढ़ने का, तो पैसा जो आ रहा है वो कंटिन्यूसली यहाँ पर आ रहा है, तो दोस्तों जिसके कारण क्या हो रहा है, और जो प्रेशर है वो कंटिन्यूसली बढ़ते जा रहा है, ठीक है। चलिए आगे भी देखते हैं। उसके साथ ही दोस्तों द इकोनॉमिक टाइम की साइट के ऊपर एक बड़ा सा अपडेट आया है, ठीक है। आ, ये देखिए कुछ की फैक्ट्स आए हैं, आ, ये तो अभी हम नहीं बता सकते, ठीक है। टाइम फ्रेम देखिए जो बीच का है ना, वो जो की फैक्ट्स मेन वाला है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है, खाली वही मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। फेड फायर बता दिया, ठीक है, उसके साथ ही देखते हैं एफ सेल आप बता दिया मैंने आप लोगों को, ग्लोबली मार्केट में जो प्रॉफिट बुकिंग है। हाँ, रिएक्शन, रिएक्शन की अगर हम बात करें तो रिएक्शन में दोस्तों जो जीरोधा के को फाउंडर है निखिल कामत जी, वो एक क्वेश्चन का मतलब क्वेश्चन कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन इस प्रकार से कर रहे हैं कि अभी हाल फिलहाल में दोस्तों जो फेड की, ठीक है, फेड की जो रेट हाइक हुई है अभी तक वो 1.6% हुई है, ठीक है, और जो इन्फ्लेशन है वो 8% आ चुका है। मतलब दोस्तों मार्केट का रूल है, ठीक है, मार्केट का रूल है कि जो दो आई है, दो आई है मतलब दोस्तों इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन, ठीक है, ये दोनों साथ में चलना चाहिए। क्या ये दोनों साथ में चलना चाहिए, ठीक है। इतने दिन से साथ में चल रहे थे, कुछ नहीं हो रहा था, लेकिन अब ये बिछड़ चुके हैं, ठीक है। अब दोस्तों इन्फ्लेशन वाला आई कहाँ पर आ गया है, 8% पे, इंटरेस्ट रेट वाला कहाँ पर है, 1.6% पे, ठीक है। तो इन दोनों को कैसा मिलाएंगे, इन दोनों को ही कैसा मिलाएंगे, जब शॉर्ट टर्म का टारगेट यहाँ पर बता दिया है कि 5% हमको क्या करना है दोस्तों, इन्फ्लेशन को लाना है, ठीक है। तो इन्फ्लेशन को 5% लाना है, ठीक है, तो जो रेट है उसको दोस्तों करीबन इनको क्या करना पड़ेगा, 3 से 4% लाना पड़ेगा। अब 3 से 4% दोस्तों अगर ये रेट को लेके आ जाएंगे, ठीक है, तो जो दोस्तों रेट हाइक के कारण परेशान होंगे जो व्यक्ति जो लोन लेने जाएंगे, ठीक है, उनका जो ईएमआई रहेगा वो तो बढ़ के आएगा, ठीक है, जिससे दोस्तों क्या होगा, जो हमारा इकोनॉमी रहेगा, जो दोस्तों यूएस का इकोनॉमी रहेगा, सब दूर का जो इकोनॉमी रहेगा वो पूरी तरीके से स्लो डाउन हो जाएगा, ठीक है। तो इसके कारण दोस्तों मार्केट में अभी भी क्या रह सकता है, प्रेशर रह सकता है, क्योंकि दोस्तों ये दोनों आई को मिलाना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक आई 8% पे घूम रहा है, एक आई दोस्तों 1.6% पे घूम रहा है। देखिए रेट हाइक इन्होंने 75 बेसिस पॉइंट तो हाइक कर दिया है। अब यहाँ पर दोस्तों जून मंथ का इन्फ्लेशन का डाटा आएगा, ठीक है, वो कंट्रोल में है या नहीं, ठीक है, फिर अग्रेसिव तरीके से रेट हाइक होगा फिर मार्केट में। मतलब दोस्तों ये प्रक्रिया हर महीने चलेगी, जब तक दोस्तों थोड़ी सी भी गिरावट इन्फ्लेशन में नहीं आती तब तक दोस्तों ये प्रक्रिया हर महीने हमें देखने को मिलेगी, ठीक है। और इसके कारण दोस्तों आप हमारे आरबीआई की बात कर लें, ये भी अग्रेसिव होकर दोस्तों रेट को हाइक करेंगे, और चाहे हम यूएस की बात कर लें, ठीक है। तो इनने दोस्तों निखिल कामत जी ने बहुत बड़ा सजेशन यहाँ पर हमें प्रोवाइड किया है, तो इस चीज़ को हमें सोचना चाहिए कि ये जो दोनों आई है, ठीक है, इनको किस प्रकार से मिलाया जाएगा। अगर शॉर्ट टर्म में पाँच परसेंट हम दोस्तों इन्फ्लेशन को ले भी आते हैं तो हमें दोस्तों रेट को करीबन तीन परसेंट से ऊपर रखना पड़ेगा, और इससे दोस्तों जो नॉर्मल व्यक्ति है उसको काफ़ी बड़ी मार पड़ते देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, आज के दिन सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ से निकला वो देखते हैं, ठीक है। पैसा जहाँ से निकला वहाँ सबसे ज़्यादा गिरावट, तो बैंक NIFTY सवा दो परसेंट, ऑटो उससे थोड़ा ज़्यादा, ठीक है, फाइनेंसी फाइनेंशियल सर्विस थोड़ा कम, एफएमसीजी कम, आईटी आईटी में भी काफ़ी ज़्यादा, मीडिया में भी काफ़ी ज़्यादा पैसा निकला, मेटल में सबसे ज़्यादा पैसा निकला है दोस्तों, मेटल में, ठीक है, मेटल में सवा पाँच परसेंट की गिरावट है, ठीक है। फार्मा में भी से भी पैसा निकला है, आप देख सकते हो। उसके बाद रियल एस्टेट में से भी पैसा निकला है, प्राइवेट बैंक, पीएसयू बैंक, सब में से दोस्तों बड़ी बड़ी मात्रा में पैसा निकला है, लेकिन सबसे बड़ी मात्रा में निकला है मेटल इंडस्ट्री में, ठीक है। मेटल इंडस्ट्री में जिस प्रकार से प्रॉफिट बुकिंग हुई है उस प्रकार से दोस्तों काफ़ी बड़ी मात्रा में प्रेशर मार्केट पे आया है, ठीक है। तो देखिए इतने सारे रीज़न मैंने आप लोगों के सामने पेश किए हैं, एक भी ऐसा दम वाला रीज़न नहीं देखने को मिला जो मार्केट को ऊपर लेके जा सके, ठीक है। इसमें से कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कंटिन्यूसली, जैसे कि इन्फ्लेशन हो गया, यूएस का जो डॉलर इंडेक्स है वो हो गया, यूएस की टेन ईयर बॉन्ड यील्ड हो गई, ठीक है, इन्फ्लेशन का नंबर हो गया, रेट हाइक का, ये कंटिन्यूसली अभी बने रह सकते हैं जब तक दोस्तों इन्फ्लेशन में गिरावट नहीं आएगी, जब तक ये पॉइंट आगे कंटिन्यू हमारे जो मार्केट के प्रेशर में बने रहेंगे, ठीक है, या पूरे ग्लोबली मार्केट के प्रेशर में बने रहेंगे, ठीक है। और रात में अगर मान लीजिए यूएस मार्केट में काफ़ी बड़ी गिरावट आ जाती है, वहाँ से और कुछ न्यूज़ आ जाती है, तो कल हमारे मार्केट में फिर हमें गिरावट देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये थे दोस्तों आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। और यहाँ पर एक और पॉइंट्स मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, देखिए मार्केट में गिरावट आ रही है, पोर्टफोलियो में गिरावट आ रही है, हमारे पोर्टफोलियो में भी गिरावट आ रही है, अच्छा खासा प्रॉफिट दिख रहा था, लेकिन अब कुंज कुछ चंद परसेंट का ही हमें प्रॉफिट दिख रहा है, ठीक है। हमारा भी मन होता है प्रॉफिट बुकिंग कर ले, लेकिन नहीं दोस्तों, मार्केट में से अगर हम ही पैसा निकाल लेंगे, ठीक है, तो मार्केट और तेज़ी से गिरने लगेगा। तो जिसके लिए दोस्तों हमें मार्केट में कुछ भी गलत कदम नहीं उठाना है जिससे मार्केट को भी परेशानी हो सके, ठीक है, और हमको भी परेशानी हो चुके हैं। अगर हम अभी लॉस भी बुक कर लेंगे तो पैसा किसका जाएगा, हमारा जाएगा। पैसा निकलेगा कहाँ से, हमारे मार्केट से निकलेगा, तो बिल्कुल भी हमारे लिए सही नहीं रहेगा, ठीक है। तो इस पॉइंट को ध्यान से सुनिएगा, कुछ भी गलत कदम अपने पोर्टफोलियो में बिल्कुल भी मत उठाइएगा दोस्तों, ठीक है। यह आप लोगों से रिक्वेस्ट है, ठीक है। और साथ में एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे से धमाकेदार अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।